साथियों नमस्कार उम्मिद करता हूँ आप अच्छे होंगे बढ़िया होंगे मस्त होंगे आपकी मस्त तयारी चल रही होगी एसिस्टेंट प्रोफेसर की हो साथि हो आज हम चर्शा करने जा रहे हैं हीटिंग इफेक्ट से अगर आपके कॉंसेप्ट क्लियर है तो एक खाद क्यूशन बनेगा ही बनेगा और इजी वे में आप जो हैं करके आओगे कभी गलत नहीं करके आओगे जो सोच रहे हो वहां से कि यहां से यह चीज़ और जो सेट के हैं उनका दिसम्बर में एक्जाम है तो जो असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयर ही कर रहे हैं वह साथी पीस्फूल माइंड से तैयर ही करें सभी को मेरी तरफ से बेस्ट आप लख कांग्रोचुलेशन अच्छे से वेपड़ दे कि आए पीस्फूल माइल से जाए आराम से एक्जाम देने के लिए गबराए नहीं आपको वहाँ पर जो है टाइम का मेनेजमेंट अच्छे से करना है और क्यूशन जो है मेक्जिमम क्यूशन बनेंगे 150 क्यूशन तो सब्जेक्ट डखे हैं 50 क्यूशन आपको पता है GS के बनेंगे GS का वेपर पहले बीच में थोड़ा टाइम मिलेगा तो उस टाइम पर भी ज्यादा है आराम से पेपर करना थोड़ा यह चीज़ बतानेक बाद थोड़ा मैं स्ट्रेशन चींच में कुछ नहीं है केसे कह आपको ध्यान रखना है यह टोपिक हो जए उसके बाद में और मेंली फिजिकल और chemistry तो basic level की बनेगी पुछले paper जो देखा था BAC level से और थोड़ा organic chemistry में थोड़ा advanced है तो थोड़ा advanced reaction, name reaction, hydrocyclic chemistry aromaticity ये कुछ topic जो है advanced type के हो जाएंगे istereo chemistry के तो नहीं आपार हो जाएंगे चलो साफ, hitting effect के बारे में जाब बात करते हैं तो बहुत easy way में सबसे पेले हमें hitting effect में बात करें किसके लिए बात कर रहे हैंपन diicarboxylic acid ठीक है diicarboxylic acid तो diicarboxylic acid में भी जरूरी नहीं है कि कहां कहां पर क्या क्या चीज loss होती है, है ना one or no intervening carbon, मतलब जो 2COOH group के बीच में अगर यहां तो फिर 1CH2 का हो है ना, एक carbon है यहां फिर कोई carbon नहीं है, तो उस condition में क्या चीज होगा, क्या होगा तो यहां पर दे रखा है loss of CO2 सिर्फ क्या होगा, CO2 का loss होगा उस condition में, अब इमे से CO2 को loss करके देख लेते हैं यह CO2 का loss हो जाएगा तो क्या फार्म हो रहा है साहब यहां पर फार्मिक एसिट बन रहा है HCOOH HCOOH प्लस CO2 ठीक है, loss of CO2 यह condition है तो सारी समझ में आजएगी देदरे action of heat on malonic acid, साहब यह malonic acid का फार्मूला है दो कारवुकसिलिक ग्रूप के बीच में एक CH2 present है heat करेंगे 140 degree Celsius पर तो यहां पर जो यहां पर भी क्या फार्म हो रहा है यहां पर भी किसका loss हो रहा है एक CO2 का loss हो रहा है तो यहां पर यह एक CO2 का loss कर देते हैं साहब यह एक CO2 का loss और एक H इधर मिल जाए तो क्या हो जाएगा यहां पर acetic acid form हो जाएगा CH3 CO2 CO2 यह reaction complete हो गई है ठीके मेलोनिक एसिट से acetic acid form हो रहा है यहां पर 140 degree Celsius decompose होगा मेलोनिक एसिट का तो यहां पर अक्जिलिक एसिट का decomposition होगा तो फार्मिक एसिट फार्म हो रहा किलियर है ओके चलिए अक्जिलिक एसिट की डिसकप मोजिशन से फार्मिक एसिट acetic acid अब कहानी थोड़ी change हो जाएगी आगे बात करें यहां पर 2 और 3 intervening carbon है दो कार्बुकसिलिक ग्रूप की बीच में एक CH2 यहां पर है और एक CH2 आपका प्रदेट यहां पर है तो अब क्या होगा साब उस कंडिशन में ध्यान रखना यह कंडिशन में आप CO2 निकालना नहीं है उस कंडिशन में आपको क्या करना है उस कंडिशन में आपको लोस किसका करवाना है H2O का LOS करवाना है LOS होगा किसका होगा LOS H2 होगा यहाँ CO2 का LOS होनी रहा है यदि आपके पास 2 या 3 इंटर्वींग कार्बन हो 2 कार्बोकसिलिक एसिड के बीच में हिटिंग करवा रहा है 100 से 150 degree Celsius पर सहाब यहाँ पर जो है अगर LOS हो गया यहाँ पर तो यह सकसिनिक एसिड है सकसिनिक एसिड सकसिनिक एसिड और सकसिनिक एसिड से क्या फार्म हो जाएगा सकसिनिक एनहेड़ेट फार्म हो जाएगा तो H2O का LOS हो रहा है यहाँ पर यह CH2 है यह CH2 है ठीके यहाँ पर यह C है यह double bond O है एक oxygen और बेठा हुआ है यहाँ पर और यहाँ पर यह C double bond O और यह H2O निकल जाएगा H2O का लोस हो गया और यह जो फार्म हो गया यह हो गया सक्सिनिक एनहेड़र्ट सक्सिनिक एनहेड़र्ट समझ में आ गया लोस किसका करना 2 और 3 इंटर्विंग कार्बन है 2 C double O के बीच में तो किसका लोस होगा H2O का लोस होगा तो यहाँ पर सक्सिनिक एनहेड़र्ट बनना यहाँ ग्लुटेरिक एनहेड़र्ट फार्म होगा ग्लुटेरिक एनहेड़र्ट में वो का वही कंडिशन एक H2O निकालना है आपको CH2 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 और यहाँ पर यह C double O C double O H2O निकल गया साब एक Oxygen बचा है इनके बीच में यह ग्लुटेरिक एसिट से क्या बन जाएगा ग्लुटेरिक एनहेड़र्ट ग्लुटेरिक एनहेड़र्ट बनेगा साब प्लस क्या लिख ले H2O ठीक है साब इस structure को साओ चाहो तो आप ऐसे लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है इसी structure को आप ऐसे भी लिख सकते हो चलिए साब ऐसे इसको भी लिख सकते है ठीक है तो यह यहाँ पर 2 और 3 intervening carbon हो तो क्या निकल रहा है H2O निकल रहा है समझ में आ गया यदि आपके पास में कोई carbon नहीं है दो carbonic group के बीच में ठीक है intervening carbon कोई भी नहीं है तो यह CO2 का loss होगा इस condition में H2 का loss होगा अब सहाब आगे बात करते हैं action of heat on adipic acid adipic acid यहाँ पर 4 या 5 intervening carbon है 2 cereboloids की बीच में इसमें 4 carbon present है इसमें 5 carbon present है तो क्या होगा उस condition में याद रखना सहाब CO2 का भी loss करवा देना और H2O का भी loss करवा देना CO2 का भी loss करवा देना और H2O का भी loss करवा देना ठीक है इस condition में CO2 और H2O दोनों का loss करवाना है तो करवा देते हैं साहब CO2 का लोज भी और H2 का लोज भी तो यहां से एक CO2 निकाल दो और एक H2 निकाल दो यह ADPG acid है COOH की बीच में 1, 2, 3, 4 CH2 गुरूप जुड़े हुए हो उसको कहते हैं COOH, CH24, COOH यह ADPG acid है अब साहब हीट करेंगे 300 degree Celsius पर तो यहां पर क्या form होगा साहब साइकलो पेंटेनोन फ़र्म होने वाला है साइकलो पेंटेनोन साइकलो पेंटेनोन प्लस CO2 प्लस H2 साइकलो पेंटेनोन कुल मिला कि है आप जो हीट करोगे की को हीट करोगे ADPG acid को तो सहब साइकलो पेंटेनोन फॉर्म होगा यहाँ पर इंटर्विंग कार्बन जो है फोर या फाइफ हो उस कंडिशन में CO2 रेश्टो का लोस होगा आई बात हमज में चलिए पूरी तरह से फिट होगी तो फिर इसका भी बना दो इसमें क्या बनने वाला है दिखा दो मेरे को 300 डिग्री सेल्सेस पर इसको हिट करेंगे किसको पाइमेली केसिट को ठीक है तो इसमें इस कंडिशन में इसमें भी वही कंडिशन सेम कंडिशन आप CO2 का लोस करवादो आप H2 का लोस करवादो तो ये साहब ठीक है ये हो जाएगा 12345 5 करवादो ये हो जाएगा साइक्लो हेक्जेनॉन साइक्लो हेक्जेनॉन प्लस CO2 प्लस H2 अगरे बात समझ में साहब तो ये चीजे है चाहो तो आप इसको यहाँ लिख दो तो भी दिक दिक कर नहीं है समझने के लिए ठीक है साथ एक सीओ तो साइक्लो एक दून फार्म होगा समझ में आगई ये करामात हैं बस अगर दो कार्बोकसलीक एसिट के बीच में या तो फिर CH2 प्रजेंट है एक CH2 या फिर कोई CH2 प्रजेंट नहीं है तो उस कंडिशन में सिर्फ सीओ टू का लोस करवाना अगर दो या तीन CH2 प्रजेंट है ठीक है 2 या 3 CH2 प्रेजंट है तो आपको किसका लोस करवाना H2 का लोस करवाना अगर ये condition है condition ये है कि अगर दी 4 या 5 CH2 ग्रूप प्रेजंट हो ओके या 5 कारबन प्रेजंट हो तो उस चंडिशन में आपको जो है CO2 रेजटव दोनों का लोस करवाना है तो ये die carboxly acid के उपर अपनोंने hitting effect की बात करी है ठीक है, depend करेगा chain length कितनी है chain length में जितने ज़्यदा जैसे जैसे carbon बढ़ते जाएंगे उस condition में hitting effect अलग condition में show होता जाएगा very important question है, memorize वाला question है और याद भी रखना पड़ेगा आपको अब बात करते हैं कुछ action of heat on hydroxy acid की बात करते है hydroxy acid की बात करते हैं तो यहाँ पर जो सबसे पहले अपन hydroxy acid ले रहे हैं वो alpha hydroxy acid ले रहे है isको alpha क्यों करा, cwh से जस्ट पहले वाली position गोś को is fail पोजिशन केते हैं और जहां पर OH present है तो इसको alpha hydroxy acid के दिये अपनोंने मारी बात हमज में आगी तो alpha hydroxy acid है कुछ भी दिमाग ने लगाने की ज़रुत नहीं यहां पर क्या हो रहा है H2 के मालिकुल निकल रहा है तो CWH के OH ठीक है यहां से H निकल जाएगा यहां से OH निकल जाएगा मेरी बात समझ में आ रही है ऐसे ही इधर से भी हो जाएगा यह HOH निकल गया तो 2H2 के मालिकुल निकल गया बस जोड़ दो इनको यह CH यह यहां पर लिखा R CWO ठीक है इधर यह oxygen ऐसे ही यह C एक oxygen है यहां पर तो यह oxygen यह और यहां पर यह CH cyclic ester फार्म हो गया इसको गहेंगे cyclic ester किलियर है साफ 6-membered cyclic ester 6-membered cyclic ester alpha hydroxy acid को hit करेंगे तो आपको आपके पास मिलेगा 6-membered cyclic ester form होगा एक question और action of heat on beta hydroxy acid यहां पर beta position पर OH है तो beta hydroxy acid कहा है और अगर यह जो होगा तो उस condition में क्या होगा H2 यहां पर होगा alpha beta unsaturated acid बन जाएगा alpha beta unsaturated acid बन जाएगा यहां से OH, H निकल जाएगा alpha beta alpha और beta के बिच्चे में double bond हो जाएगा तो यह लिख लिए हम इने R, CH double bond CH, C double OH alpha beta unsaturated acid form हो जाएगा alpha beta unsaturated acid form हो जाएगा कि लिए रहे साफ चलिए आगे बढ़े action of heat on gamma hydroxy acid gamma hydroxy acid alpha beta gamma position pro H है तो gamma hydroxy acid है तो क्या होगा अब कार्बन की संक्या जैसे जैसे बढ़ती गई वेसे वेसे अब क्या है cyclic compound form हो जाएगा तो cyclic compound form होगा तो उस condition में क्या होगा साहब कि यहां से H2 निकल जाएगा क्या निकल जाएगा? H2 निकल जाएगा देखते हैं कैसे बणाँ इस structure को आर फिर यह लिए मैंने C H फिर यह लिए मैंने C H2 फिर यह लिए मैंने C H2 और फिर यह इधर जो है C H2 और यह OH निकल गया ना तो यह यह वाला एक oxygen है इस CH2 और ये एक oxygen यहां आ जाएगा बीच में और ये जो है C double bond O गामा hydroxy acid से इसको कहेंगे गामा लेक्टरन फार्म होगा गामा लेक्टरन फार्म होगा ठीक है इस्क्रिंशाट लेते रहना चाहो तो साथ के साथ में क्या फार्म होगा गामा लेक्टरन फार्म होगा सेम इसमें भी गंडिशन होगी डेल हाइड्रोक्स एसी डेल हाइड्रोक्स एसी तो डेल लेक्टरन लेक्टरन फार्म हो जाएगा कुछ नहीं करना यहां से ओ एच और यहां से H-H2 हो जाएगा किलियर है साब ठीक है चलिए basic विसी R यहाँ पर यह CH फिर यह ले रहाँ मैं CH2 ओके फिर यह CH2 फिर अगला CH2 1, 2, 3, 4 यहाँ पर बचा COO साइकली के स्ट्रक्चर बन गई और 1, 2, 3, 4, 5, 6 मेंबर इस्ट्रक्चर बन गई तो बेंजिन लाइग स्ट्रक्चर बना इसको इस टाइब से बना सकते हैं इसको डेल लेक्टॉन कहेंगे इसको डेल लेक्टॉन गामा लेक्टॉन डेल हाइड्रोक्सी एसिट से डेल लेक्टोन फ़ाम होगा इसमें बहुत सारे CH2 ग्रूप जुड़े हुए बीच में अब इनसे ज़्यादा नमबर में अगर CH2 ग्रूप जुड़े हुए हो उस कंडिशन में क्या बात होगी तो उस कंडिशन में बनेगा साब linear polymer से बनेगा क्या फ़ाम होगा linear polymer फ़ाम होगा तो यहाँ से इधर से H और इधर से O H निकाल दो linear polymer फ़ाम कर दो यह O CH2 N C और यह O CO तो यह linear polymer फ़ाम होगा इस कंडिशन में सोरी सोरी एक्शन आप ही नॉन गामा है डोकसे असीट क्या फ़ाम होगा linear polymer linear polymer और H2O तो निकली रहा है NH2O तो यह है मैंने आपको बता है heating effect की बात करी है और heating effect में अपनोंने hydroxy acid के ओपर heating effect की बात करी तो किस-किस condition में क्या बन रहा है यहां से साहब cushion बनता है यहां से cushion बन सकता है याद रखियेगा ठीक है और memorize कीजिएगा यह चीज मैंने बताई है आपको बिल्कुल सामण यह condition में क्या क्या होता है अगदिलिक acid का heat करेंगे तो farming acid बनेगा और melonic acid को heat करेंगे तो acetic acid बनेगा यहां पर CO2 का loss हो रहा है इस condition में H2O का loss हो रहा है यहां तीन हो उस condition में H2O का loss हो रहा है यहां पर succinic acid से succinic acid बन रहा है और glutaric acid से glutaric enhydrate form हो रहा है यह चीज भी मैंने बता दी आपको साहब ज़्यादा carbon हो 4 या 5 intervening carbon हो तो उस condition में क्या form होगा तो यहां पर adipic acid से cyclopentanon बन रहा है याद रखना और इस से cyclohexanon form हो रहा है किस से? primalic acid से तो अब तो यह चीज हो गई साहब अब थोड़ा सा मैं आपको जो assistant professor की exam दे रहे हैं उनके लिए थोड़ी सी और चर्चा कर लेता हूँ चर्चा, final strategy general studies का बहुत tension हो रहा होगा कि कैसे क्या होगा तो थोड़ा main main revise सो करना पड़ेगा क्योंकि minimum qualify mark से भी लाना पड़ेगे लेकिन मैंने strategy बताई थी कि अगर आपको जो है कम से कम question भी आ रहे हैं और last में एक common जो है आप bb या cc जो भी है option पकड़ लगा लेना उसमें से कुछ तो वो सही हो जाएंगे और बाकी जो है अगर आपको 15-17 question भी आ रहे हैं तो आपकी 20 से उपर question बन जाएंगे सही हो जाएंगे तो general study को आप जो थोड़ा memorize जरूर कीजएगा क्योंकि इसमें जो है क्या करना है आपको minimum qualify mark सो लाने लाना और आपको जो scoring जो होगा रिवाइज इसको भी कड़ते रहिएगा time बहुत कम है अब यह सोच रहे होगा यह पड़े वो पड़े लेकिन फिर भी अपना mind जो है peaceful रहे और जो पड़ रहे वो पड़ते रहे जो पड़ते रहे जो आपने जो इतना time होगा पढ़ते बढ़ते तो हो सकता है अपने short notes भी बनाए तो देखना है उसको chemical science में ज्यादा tension ना ले क्योंकि यहाँ पर जो है आपको target पुरा करना है 150 question attempt करके आना है कोई negative marking नहीं है इसलिए सभी question को कम से कम पढ़ना तो पढ़ेगा ही पढ़ेगा ठीक है तो ज्यादा calculated question है ज्यादा lengthy question है उनको छोड़ते जाए और आगे बढ़ते जाए और पेपर अपना जो है peaceful mind से पेपर करें physical chemistry में मैं यह कहूँँगा कि physical chemistry में ज्यादा high level की question ना करें B.A.C. level की जो mathematics से है mathematical question है वो कर ले electrochemistry में और electrochemistry में और chemical kinetics में इन में से question बनेंगे कुछ numerical बागि high numerical type की ज्यादा calculated question या ज्यादा वो नहीं कर रहे जो simple formula based दे है वो question कर ले तो उनमें काम चल जाएगा जितना ज्यादा उल्जोगे वहाँ पर आपके पास time नहीं मिलेगा time important है इन और्गेनी chemistry भी जो basic है आपने कर रही होगी ज्यादा इतनी advance नहीं पूछी जाती है लेकिन जो syllabus की according है वो देख लेना basic to advance और्गेनी chemistry में जरूर है बहुत सारी चीज़े आएगी और्गेनी chemistry में और्गेनी chemistry में आपके जो है जो mainly topic जो ध्यान में रखने आपको name reaction से question बनेंगे बनेंगे reagent से question बनेंगे बनेंगे कुछ question spectroscopy से भी बनेंगे तो spectroscopy भी करके जाएगा थोड़ा इतना ज़्यादा advance नहीं लेकिन basic question बनेंगे spectroscopy के heterosagical chemistry है biomolecules से question बनेंगे organic chemistry में aromaticity से बनेंगे कुछ question IOPC naming से भी बन सकते है medicinal chemistry, environmental chemistry इनसे question 2017 के paper में पुछे गए है organic chemistry थोड़ा अच्छे से करिएगा बाकि 2017 के paper देखें तो ज़्यादा इतना भी advance नहीं था moderate paper था और जिन्होंने study अच्छे से कर रहे ही हो वो अच्छे से qualify कर सकते हैं यहाँ पर knowledge का नहीं knowledge तो सभी को है, सभी net set qualify है बस आपके strategy क्या है, यह important role रखेगी कि आपके जो 3 गंटे है जो बेपर दे रहे हैं, उसमें आपका mind क्या है peaceful mind है या नहीं है question आते हुवे गलत नहीं होने चाहिए बस यह ध्यान लखना जो question आते हुवे उनको सभी कर के आना ठीक है साथियो, सभी को best of luck जो assistant professor की exam देने जा रहा है 4 अगस्यों को और मेरे द्वारबी MP assistant professor और MPs 8 का course जो है करवाय जा रहा है assistant professor का exam बहुत जल्दी है 4 अगस्यों को है लेकिन MPs 8 का exam December में है, तो MPs 8 के जो साथी हमसे जुनना चाहता है, MPs 8 की जो preparation कर रहे है वो हमसे जूड सकते है मेरे सभी तरह के जो मेरे self-repair notes भी मिलेंगे आपको recorded video भी मिलेंगे और पूरी strategy मिलेगी का आपको कैसे selection देना है PGT में भी काफी selection दिये थे और PGT के course से ही काफी set में select होए थे अभी especially set का course launch किया गया है especially MPs 8 का course launch किया गया है तो वो तो paper के बाद ही बता चलेगा इमानदारी से मेनत करिए ठीक है सात्यों सभी को best of luck congratulations मिलेंगे फिर next video में तब तक के लिए okay भाई जहिन